नमस्कार में हूँ आपके साथ सोनम सिंग और आप देख रहे हैं TV24 वक्त हो गया है बुलेटन का बुलेटन की शुरुआत करेंगे बड़ी कबर के साथ भारत को एक बार फिर से कोरोना डराने लगा है कई राजियों में सामने आये हैं JN1 के मामले 24 घंटे के भीतर 628 नए मामले देखने को मिले हैं आपको बता दे कि एक हपते के अंदर 3 गुना कोबिट केसों में बढ़त हुई है करनाटक में एक बार फिर से कोरोना के केस बढ़ना शुरू हो चुके हैं बीते 24 घंटे में 125 नए मामले देखने को मिला है और कोरोना से अब तक 24 घंटे के भीतर 3 लोगों की जान जा चुकी है कोरोना के केस में लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है कोरोना के बढ़ते हुए संक्रमण को देखते हुए हिमाचल सरकार अलर्ट पर है नए साल को लेकर महाँ पर आ रहे है सेलानियों की बढ़ती भीर को देखते हुए लोगों को जागरूख किया जा रहा है हिमाचल में लोगों के अंदर निउयर्स से पहले COVID का खौफ देखने को मिल रहा है लोग समझ चुनाओं में अब बस चंद महीने का वक्त बचा है BJP पूरे जो शोर के साथ इसकी तैयारी में जुट गई है आपको बता दे कि BJP इसकी तैयारियों में जुटी हुई है और JP नड़ा जो BJP के अध्यक्ष है वो इस समय गाउँ चलो अभ्यान की शुरुवात कर चुके हैं सभी को निर्देश दे चुके हैं कि गाउँ चलो अभ्यान से सभी कारिकरता जुड़े उत्तर प्रदेश में सहायक सिचकों की भरती का रास्था साफ हो चुका है UP के बेसिक सिक्षा परिसत के सच्यूब प्रताप सिंग बगेल ने इसको लेकर जानकारी दी है राजी के एक्याउन जिलो के बेसिक सिक्षा अधिकारियों को पत्र लिखकर निर्देश दिया जा चुका है कि सेलेक्टेट 6470 उमीदवारों की फाइनल लिस्ट 27 दिसंबर को जारी की जाए उत्तर भारत में कडाकी की ठंड शुरू हो चुकी है पंजाब, हरियाड़ा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान समेत मध्य प्रदेश वादिली NCR में नियूंतन तापमान गिरकर 6 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया है वहीं दच्छुड में कुछ राजियों में इस समेत तापमान सामान इसे थोड़ा उपर बना हुआ है वहीं मौसम विभाग का कहना है कि कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्राखड में बर्प बारी हो सकती है खबर लखनाउसे है जहाँ पर अमीनाबाद में 4 दिनों के लिए होलसिल दवा बाजार को बंद कर दिया गया है जानकारी की मताबिक हर साल की तरह इसार भी कैमिस्ट एसोशियेशन ने 29 दिसंबर से लेकर एक जनवरी तक बाजार को बंद करने का अलान किया है वहीं फुटकर विक्रेताओं को कोई असोविधा ना हो इसका भी ध्यान रखा गया है आयोधर में भगवान राम की भविमंदिर की प्राड पतिष्ठा 22 जनवरी को पीम नरेंद्र मोदी की हाथों होने वाली है वहीं राम मंदिर के मुद्दे पर महराश्च के पूर्व मुख्य मंत्री उधव ठाकरे ने बड़ा बयान दिया है उधव ठाकरे ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्सपर लिखा है कि हमारे ग्रै मंत्री कहते हैं कि राम लला का दर्शन फ्री करा देंगे क्या राम लला आपकी प्रोपर्टी हैं उतरकाशी के टनल में फसे 41 मजदूरों को निकालने में रैट माइनर्स का अहम एउगदान रहा है रैट माइनर्स ने मात्र कुछ ही गंटों में सुरंग को सफलता से खोथ कर मजदूरों को बहान निकाला था आपको बता दे कि जो उनको इनाम की धनराशी दी गई थी उसको उनोंने लोटाने का एलान कर दिया है जानकारी के मुताबिक सीम धामी ने उन्हें 50,000 रुपे इनाम देने की गोशना की थी लेकिन मजदूरों ने उन्हें लोटाने की बात कही है सपानीता डिमपल यादव का बयान सामने आया है आपको बता दे कि स्वामी प्रसाद मौर के बयान पर डिमपल यादव ने कहा है कि स्वामी प्रसाद मौर का बयान ब्यक्तिगत बयान है समाजवादी पार्टी का इससे कोई वास्ता नहीं है तो आईए सुनते हैं कि डिम्पल यादो ने आगे क्या कुछ कहा शुरू से ही रख्ष्टिय जग जी ने इस बात को कहा है कि ये उनकी अपने खुद के विचार है, ये समाजवाती पर की पार्टी के विचार नहीं है और समाजबाती पार्टी उनके वचारों का समर्थन किसी भी रूप में नहीं कपनी है फिलहाल अभी के लिए इतना ही आगे के लिए देखते रहें टीबी 24